आप सभीका स्वागत है अपने यूट्व चैनल भी और आज हम सीखेंगा गाईज सबसे इंपोर्टन चीज़े है एक्शन वर्प ठीक है तो आपको अगर वर्प के बारे में कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हो मेरा वर्टसप नमबर आपको दिख रह है जैसे कि आशल मेर देखा जाएं तो सबसे इंपोर्टन जो है रेकुलर और इर्रेगुलर यह दो मेर्प परकार पढ़ते है तो इसमें कोई डाउट है तो आप old मुझे पोर सकते हो हो दहेखो अक्शन हमे दो रेगुलर इर्रेगुलर और रेगुलर में भी छे प्रकार है इर्रेगुलर में भी छे प्रकार है तो आपको यह समझना चाहिए कि किस प्रकार का किस टाइप का जो वर्वें हमें कहा इस्तवान करना है तो जैसे कि जो बहुत सारे इंग्लिश एक्सपर्ट्स लोग है वह मा व्रकर का ट्रेजरी माना जाता है है खजाना माना जाता है इस तरका तो पहला जो आपने पास और करता है यह विवन तो पैसे बूल इसको he donates वो हो पैसे दान करता है he donates money उसके बाद हमें इसको आगला वाला टेंस में बनाएंगे कि जैसे कि मुझे ऐसा बोलना है कि उसने पैसे दान किया उसने पैसे दान किया तो कैसे बोलेंगे he donated money और उसके बाद तिसरा वाला जो है future टेंस का he will donate money तो इस तरह के हमें अलग-अलग sentence में इस वीवन का इस्तमाल करना है ताकि हमें ये जो वीवन है परफेक्टली याद हम कर पाए next वाले वीवन गाईज quarrel, quarrel सब जानते होंगे अगर नहीं भी आनते इसका मतलब बताएं लड़ाई करना जगड़ा करना, quarrel तो मुझे ऐसा sentence बोलना है कि बच्चे जगड़े करते है तो मुझे ऐसा बोलना है बच्चे जगड़े करते है students quarrel in the class, बच्चे क्लास में जगड़े करते है ठीक है, उसके बाद बच्चे क्लास में जगड़े करेंगे future में, ऐसे मतलब बहुत बार होता भी, करेंगे, तो कैसे बोलेंगे, students will quarrel in the class, right, उसके बात हमें ऐसे बोलना है कि बच्चों ने class में जखड़ा किया, pastoral, ठीक है, so students quarreled, इसको एडिया रागाएंगे हम, students quarreled in the class, so these are the sentences we can make by using V1, ठीक है, if you have any kind of doubt regarding verbs, आप मुझे पूछ सक करते हो, और मिलते हैं नेस पूड़े में, तब तक जहें